draw Euro नमस्कपर दोस्तो आपका है स्वागर में आजम बात करें हो कि की सीस तरह से आप उपनी वड्रपर रिस्पॉंसिव गेलरी एड़ कर चकतो तो यहां पर आपको को बहुत ही सारा benefit मिलगा और इस benefit के बार में बाद में बात करेंगे तो यह सब कुछ जाने के लिए वीडियो देखते रहे है तो तो दखी वीडियो स्टार्ट करने से पहले यहां पर मैं आपको दिखाना जाता हो कि यह गेले किस तरह से वर्क करेंगी किस तरह से आप अपन पांस एक टेट ब्लोग है वहाँ पर आप अपने ब्लोग में मोबाइल या तो किसी भी गेड़ियो करते हैं तो आप यहां पर चाहते होगा कि इसके बॉटम में या तो इसके मिडल में या तो टोप में कहीं भी आप ऐसी रिस्पॉंसिव गैलरी एड़ करें इसकी मद्द जख सकता है इसी तरह के गीलते हुमास के आपको सिखांगा कि इस तरह की इस तरह से आप यहां पर अगर कर चाहते हों धुगे यहां पर अगरकर के लीए आपके पांता है फ्यप्युतै-उप्यास्प्यस्प्य नोर्ज विगशेख का नोरे इसके बाद एडस कर सकतो यह आपके पांसोन चाहिए बहुत ही सारा यहां पर आपके पांस एक टेट का वलो के इसमें आप यहां पर या मोबल का रिवीव करते हैं तो यहां पर मैं कल सबको समझने बहुत अच्छा रहेगा यह तो आपके 500 PCP प्रकर की वेबसेट हैं इसमें आप आपके रिस्पॉंसिव गैलरी एड़ कर सकते हो तो इसके आपको plug-in इसके बाद एड न्यू plug-in और यहां पर आपको सिंपल सार्च बोक्स में लिखना है फोटो गेलरी तो देखिए यहां पर ज्यासे पॉटो गेलरी लिखो आपके सामने का जाएगा प्लग-इन इस प्लग-इन को इस्टोल करना है फोटो गेलरी 2D इसे आपको वेफेट में इंस्टोल करना है इंस्टोल करना का बाद एक्टिव करना है तो दखिए हमें प्लग इन सकस्पली इंस्टोल हो चुका इसका बद यहां पर मैं से एक्टिव कर देते हैं तो जैसा प्लग इन एक्टिव करते हैं तो तो जैसा प्लग इन एक्टिव करते हैं तो सब्वी option के बारे में यहां पर हम डीटेल में बात करने वाला है और यहां पर आपको देखाऊंगा कि एक्च्छल किस तरह सब कर रिस्पोंसिव गैलरी बना सकते हो तो देखिए सबसे पहले जैसे आपका plugin इस्टॉल होता है यहां पर फिर से step by step सिखाता हूँ plugin इस्टॉल होने के आपको सबसे पहले गैलरी बनाने के लिए सबसे पहले आपको यहां पर देखना खी की पोस्ट जाने की की सथ्त्रा से की आर्टिकल में gallery बनाने चाहते हो तो यहां पर हमारा देखिए यहां पर Redmi Note 5 का mobile है इसमें यहां पर हम गेलरी बनेंगे mobile के फोटो के तो इसके लिए यहां पर मुझे गेलरी बनाने के लिए सबसे पहले जाना बड़ेगा फोटो गेलरी इसके बद आपको add galleries पर क्लिक करना है और यहां पर आपको आपकी gallery का न दoring आपको यहां लकस्ते है निखना है इसके बद आपको यहां पर रखना है कि आपको gallery क्या रहना जाते हो तो यहां पे आपके लिए फ्री में अगर आप यूजट करता हो plugin को तो यहां पको standard मिलेगा instagram का व्यूजट नहीं कर सकते इसके बद आपको gallery दिस्क्रिप्शन ओप्शिनल है तो इसे यहां पर लिव कर सकते हो इसके बद आपको ने से स्कॉड करके यहां पर आपकी गेलरी में आपको यहां पर नहीं सारे इमेज इड़ करने हैं तो आपको यहां पर दो ओप्शन मिलते हैं आप डारेक्ली एड़ कर सकते हो या तो पे टोप में आपको देखाते का upload file वहांप अब किलिक करके यहां पे multiple images upload कर सकता हूँ तो देखिए यहां पे मेरे पांस कुछ internet में डाउंड किये रेड्मि नोट 5K images तो आपको यहां पे बॉलक में इस तारह से सूस करनी हैं इस तरह से इसका बल्क में आपको open पर केलिक करना है तो सब्धी फाइल यहां पर एक एक करके आपकी व्याक्ट में अपरोड हो जाएगी तो दखिए सब्धी फाइल अपरोड हो चोड़ हो कि इसका पदल आपको Select All पर कलिक करना है और आपको इसमें से खास बात यह कि आपको जहां पर जर्ष्ट इसकी आईडी आपको रिमेंबर रखनी है ताकि बाद में आप इसे यूज कर सको तो इसके लिए सबसे बिला को तो इसके लिए आपको जहां पर देखें के मेरों में आपके देखर करके आप शुर्ट कोर्ड कि मुद्रे से करवा सकते हो तो इसके लिए सबसे बिल आपको यहां पर शॉर्ट कोड्ट करवाना पड़ेगा तो इसके लिए आपको यहाँ पर देखिए मेरों में ओपे देखे अधिकर जन्रेट शॉट कोड़ वहाँ पर क्लिक करके आप शॉट कोड़ जन्रेट करवा सकते हो इसके लिए सबसे फिर देखिए आपको कुछ बिल्गुल फ्रीम है जो यहाँ पर आपकी डिजैन ही से जन्रेट पर क्लिक करके आपको यहाँ पर शॉट कोड़ जन्रेट करवाना है तो देखिए आप हमें शॉट कोड़ आचो का है से आप यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर सूज करना है और यहाँ पर आपको सूज करना कि कहा पर आप इस गेलेट को शोग करवाना चाहते हो त यहाँ पर पोस्ट का डिस्क्रॉप्शन कमड़ होता है इसके बिल्कुल नीशे आपको लिशा स्कूर्ड करना है जहाँ आपका कंटेंड कमड़ होता है वहाँ आपको यह शौट कोड़ एड करना है इसे पहले यहाँ पर एस्टू टेग में लिख सकते हो कि फोटो गिलेरी इस तरह से और यहाँ आप एस्टू टेग को कर दीजें और इसका बाद आपको जर्च नीशे एंडर प्रेस करके इस शौट को पेस्ट करना है और यहाँ पर मैंने आपको पहले बता है कि यहाँ पर आपको आपको आइड रिमेंबर रखने पड़ेगी अब देखिए यहा इसके बाद आप इस पोस्ट को एक बार अबड़ कर दीजें अबड़ होने के बाद आप इस पोस्ट को एक बार रिफ्रेश करो कि तो सकस्फुली जो आपकी रिस्पोंसिव गैलरी आपके पोस्ट में स्वह होने लगेगी तो यहाँ पर पोस्ट को रिफ्रेश करते हैं औ पर इसके बाद निया और एसके बाद फूर्भ और आप चाहिए हो कि इसे फूल मोड में आप शोग करा कि तो आपको cab Toa में मिडल पर क्लिकरना है आपको आपकी style सुझ करनी है तो इसके बाद आपको सुझ करने detta को और है कि और आपको भशन गोलिए और आपको करके आपको यह फ्रतल करना यह और इसमियरण करें है और यह अपके पेस्ट करनी है और इस पर आपको यहाँ पर जो भी आपने है कि यहाँ पर जो आपकी डिजारिंग सेंज हो सुकी है और यहाँ पर इस बार हम यहाँ जैसे को यूजर इमेज पर क्लिक कर गा तो अटोमेडिक यहाँ पर पॉप पॉप शो होना चाहिए इस तरह की गेलरी हम बनाने वाले हैं तो अब यहाँ पर दखिए गेलरी आज सु होगी इसके बद आपको नीची यहाँ और फीचर मिलते हैं जैसे कि यहाँ पर अटोमेडिक लाप राट करना तो कर सकते हो इसके बद आपको फूल स्क्रीन में करना कर सकते हो ज़िए इस तरह से तो मेरे ख्याल सब कुछ समझ में आ गया कि कि इस तरह से गेलरी वर्क करते तो बस आसके बद आपको बहुत ही पसंद आयो अगर पसंद आजयते वीडियो को लाइक और शेर करीजे और एसे अमेजिंग वीडियो पाने के लिए आप हमारे शाने को सब्क्राब कर लिजे थांक्यो प्रोशिंट इस वीडियो